केसी वेनुगोपाल जी, पीच तामरम जी, दिनेश गुंडूराउ जी, गिरीश चोदांकर जी, दिगंबर कामच जी, फ्रांसिस्को सर्दिन्या जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिश नेता, प्यारे कारे करता, भाईयों और बहनों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, और जो बाहर खड़े हैं, आपका भी आज यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कात. गुआ का चुनाओ है, और आपको मन बनाना है, आपकी सरकार कौन चलाएगा? सच्चाई यह है, बीजेपी की सरकार है, और टक्कर कौंग्रेस पार्टी और बीजेपी के बीच में है, बाखी जो पार्टियां हैं, वो टक्कर में नहीं है. तो आज मैं आपको कौंग्रेस पार्टी की विचारधारा के बारे में, और हम गोआ की सरकार को किस प्रकार चलाएगे? हम में और उन में BJP में क्या फरक है सोच में क्या फरक है काम करने के तरीके में क्या फरक है उसके बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूं आपको याद होगा बहुत साल पहले जो यहां मारे बुज़र्ग लोग बैठे हैं कि जब गोआ को ये डिसाइड करना था कि गोआ महराष्ट्रा से जुड़े या गोआ अलग रहे तो कॉंग्रेस पार्टी ने गोआ की जनता से ये सवाल पूछा था पहली बार गोआ में उपिनियन पोल हुआ था आपको याद है गोआ में उपिनियन पोल हुआ था कॉंग्रेस पार्टी ने निर्ने नहीं लिया प्रधान मंत्री ने निर्ने नहीं लिया गोआ से पूछा आपका प्रदेश है आप क्या चाहते हो और आपने निर्ने लिया कि आप अलग रहना चाहते हो और जो आपने उपिनियन पोल में बोला वो ही कानून बना तो मैं सबसे पहले आपको एक आश्वासन दिना चाहता हूँ और सिर्फ मैं नहीं स्टेज पे हमारे सब नेता जो बैठे हैं हम सब मिलकर आपको एक आश्वासन दिना चाहते हैं गोआ में कॉंग्रेस की सरकार बनेगी तो वो गोआ की सरकार होगी कॉंग्रेस पार्टी की नहीं गोआ की जनता की सरकार होगी हमारा काम जो आप चाहते हो अपने प्रदेश के भविश्य के लिए जो आप चाहते हो उसको करना हमारा काम है और अगर हम सचमुच में आपकी सेवा करना चाहते हैं तो ये काम बिना आपसे बात किये बिना डिसकॉशन के बिना चर्चा के नहीं हो सकता है तो सबसे बड़ा फरक ये है कि बीजेपी की सरकार बिना पूछे जो करना चाहती है कर देती है और आपने देखा है आप बहुत उधारन है आज टूरिजम इंडिस्ट्री के लोग मुझे से मिले और दो तीन उधारन आज उन्होंने मुझे दिये बिना पूछे किसी ते कुछ नहीं पूछा निनने ले लिया नुकसान होए कोई फरक में हम ऐसे नहीं करेंगे हम आप से पूछ कर और किसी एक व्यक्ति से नहीं आप सब से पूछ कर हम निनने ले लेंगे अब गोवा के सामने दो तीन बड़ी समस्या है आप उनको बहुत अच्छी तरह समझते हो शायद आप उनको मुझसे भी अच्छा समझते हो गोवा टूरिजम का हब है पूरी दुनिया में लोग गोवा को टूरिस्ट हब टूरिस्ट सेंटर मानते हैं अमरीका से लोग आते हैं जापान से आते हैं यॉरप से आते हैं इंगलेंड से आते हैं सब जगे से आते हैं हजारों लोगों को टूरिजम से आमदनी मिलती है तो या टूरिजम होगा या फिर पॉल्यूशन होगा दोनों चीज़े नहीं हो सकती या टूरिस्क हब बनेगा या फिर कोईले का हब बनेगा अगर आप गोईले का हब बना दोगे कोईले का सेंटर बना दोगे जिससे गोई गोई को कोई फाइदा नहीं हो रहा तो फिर जो टूरिस्त यहां आते हो कहेंगे हाथ जोड़के कहेंगे हम कहीं और चले जाते हैं हमें कोईला नहीं अच्छा लगता हमें कोईले के हवा मैं सांस नहीं लेनी है चले जाएंगे तो हम गोईला को कोईला का हब कोल हब नहीं बनने देंगे चाहे कुछ भी हो जाए Turism में अलग-अलग stakeholders ही हम उन सब से बात करके चाहे वो छोटे business वाले हो चाहे वो shack चलाने वाले हो चाहे वो hotel owners हो चाहे हो scooter चलाने वाले लोग हो चाहे वो taxi चलाने वाले लोग हो हम सब से बात करकर निर्ने लेंगे तो एक प्रकार से हमारी कॉंग्रेस पार्टी की और आपकी पार्टनेशिप बनेगे मिलकर हम गोआ को आगे ले जाएंगे देश में जो हो रहा है आपको मालूम है कुछ दिन पहले मैंने पार्लिमंट हाउस में भाशन दिया और भाशन में मैं कहा कि दो हिंदुस्तान बन रहे हैं एक हिंदुस्तान चुने हुए अमीर लोगों का अरब पतियों का अमबानी अधानी जैसे उद्योग पतियों का उसमें चमक्त्योए घर मर्सडीज गाड़ी हवाई जहाज जो भी आपको चाहिए उस अमीर हिंदुस्तान में आपको मिल जाएगा उस हिंदुस्तान में कानून से कुछ लेना देना नहीं अगर आपको कुछ बनाना है घर बनाना है बनाओ जो भी आपको करना है आप कर सकते हो अमीर हिंदुस्तान जुन है वो लोगों का हिंदुस्तान दूसरी तरफ करोड़ों लोगों का हिंदुस्तान गरीब हिंदुस्तान बेरोजगार हिंदुस्तान इस हिंदुस्तान में आपको ना शिक्षा मिलेगी ना करोना के समय आपको स्वास्त मिलेगा हस्पताल नहीं चापाएंगे रोजगार नहीं मिल सकता छोड़ी मन रहेगा भी नहीं मिलेगा सौ दिन की गैरेंटी जो कॉंग्रेस देती थी वो भी नहीं मिलेगा और मैंने पार्लिमेंट राउंस में कहा कि ये देश एक है इस देश के अंदर दो देश नहीं बन सकते हैं अब आप देखिए नोट बंदी की हजार रुपए पांचसो रुपए का नोट रद किया जो छोटे दुकांदार थे स्मॉल मीडियम बिजनस चलाने वाले लोग थे सब के सब बरबाद हो गए गरीब लोगों को चोट लगी आप सब बैंक में गए बैंक के सामने आप खड़े हुए थे यादे आपको गए थे नोट बंदी के समय गए थे न खड़े थे लाइन में आपने एक अमीर आदमी देखा नोट बंदी की लाइन में एक अमीर व्यक्ति खड़ा था एक नहीं खड़ा था गरीब हंदुस्तान पूरा का पूरा बैंक के सामने खड़ा थे आपके जेब में से पैसा निकाला और अरब पतियों को दिया उनका टैक्स माफ किया जो छोटे छोटी कंपनियां चलाते थे वो सब कंपनियां बंद हो गई जो चाय की दुकान चलाते थे उनका जबर्दस नुकसान हुआ और जो बड़े बड़े अरब पती थे 5-10 उनको पूरा का पूरा फायदा में उसके बाद GST लागू करते हैं गलत GST चार-पाच अलग-अलग टैक्स फायदा किसको हुआ अमीर हिंदुस्तान को दस-पंद्रह बड़े-बड़े उद्योग पतियों को हर एक बिजनेस में आपको उनके नाम दिखाई देंगे चाहे वो पोटस हो एरपोटस हो अब क monetary के बिजनेस में उनको डॉलने की कोशिश करणें तीन नए कानून लायए पंजाब के किसानों ने उत्तर-पदेश के लड़ा ही लड़ी कानूनों को रध करवाया तो पूरा का पूरा फायदा उन्हीं 10-15 लोगों को दिया जाता है यहां पर कोईला का काम हो रहा है, फाइदा किसको जा रहा है, गोवा के जंता को मिल रहा है, क्या फाइदा नहीं, उन्हीं दो तीन लोगों को फाइदा मिलता है, तो हमें दो हिंदुस्तान नहीं चाहिए, हमारी सरकार गोवा में जो small and medium business चलाते हैं, जो छोटे दुकानदा हैं जो गरीब लोग हैं कमजोर लोग हैं उनकी सरकार होगी और पूरी मदद हम उन लोगों को करेंगे एक एतिहासिक निर्ने गोवा में हम ले रहे हैं कुछ दिन पहले में में 36 गड़ था वहां भी हमने यह शुरुवात की है और गोवा में हम एक नया स्कीम लागू करने जा रहे हैं जो दो हिंदुस्तान की बात कही मैंने कहां दो हिंदुस्तान नहीं बनेंगे तो हम आपके लिए गोवा के गरीब लोगों के लिए नयाए स्कीम लाएं है नयाए का मतलब हर महीने 6,000 रुपय साल के 72,000 रुपय है गोवा के सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में डाइरेक्टली जाएगा हर महीने आंदी आजाए तुफान हो जाए कोरोना हो जाए कुछ भी हो जाए अगर गोवा में रहते हो गरीब हो कमजोर हो 6,000 रुपय हर महीने 72,000 रुपय साल के आपके बैंक अकाउंट में आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगी क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि इस प्रदेश में कोई भी रात को भूका जाएगा हम यह नहीं चाहते हैं कि इस प्रदेश में कोई भी रात को घबराएगा कि मैं अपने बच्चों को स्कूल कॉलेज नहीं भेज़ पाऊंगा तो हम एक हिंदुस्तान बनाना चाते हैं, एक गौवा बनाना चाते हैं, सब को हम जोडेंगे, मिलकर जो भी होगा मिलकर होगा. और फोकस हमारा रोजगार पे होगा. हम जानते हैं रोजगार किस प्रकार से पैदा किया जाता है Congress Party समझती है हमने किया है और हम एक बार फिर आपको करके दिखा देगी आप और आपने देखा है आपने देखा पिछले सालों में कोरोना के समय क्या हुआ आपने देखा बीजेपी ने रोजगार के लिए क्या किया आपने देखा टूरिजम के मामले बे उन्हें ने क्या किया आपने देखा मुझे बताने की भी जरूरत नहीं बीजेपी की सरकार बिलकुल फेल है और इस बार Congress Party ने निन्ने लिया कि जो defectors हैं जिन्नोंने धोका दिया उनको हम ticket नहीं देने वाले हैं और वो हमने वाइदा किया था और इस बार हमने नए लोगों को ticket दिया है और full majority से पूरी majority से गोवा में Congress Party की सरकार बनने जा रहे हैं मगर एक मदद हम आप से चाहते हैं गोवा की जनता से चाहते हैं और इसके बारे में मैंने शुरुआत में बुला था लड़ाई BJP और Congress के बीच में हैं बाकी पार्टियों के बीच में नहीं है तो आप अपना vote जाया मत कीजिए क्योंकि अगर आप अपना vote जाया करेंगे तो फिर आपका ही नुकसान होने वाला है हम चाहते हैं कि फुल मजॉरिटी से Congress Party की यहां सरकार बने हर एक vote हर एक vote किमती है हमें फुल मजॉरिटी चाहिए तो आपको vote जाया नहीं करना है Congress Party को vote दीजिए मिल के लड़िए और एक निया गोवा एक नई सरकार जो आप से मिल कर आपकी बात सुन कर निड़ने ले उसको आप गोवा मिलाई यहां आकर मुझे खुशी हर बार होती है सिर्फ एक एक बाद अच्छी नहीं लगती है कि मैं आता हूँ एक दो दिन के लिए आता हूँ और फिर चला जाता हूँ तो मैं चाहता हूँ शाहिद मैं अगली बार आऊँ चुनाओ के बाद आऊ तो मैं एक दो दिन के लिए ना आऊ साथ आट दिन के लिए आऊ यहां पर जो आपका आपका जो सुन्दर प्रदेश है इसमें मैं थोड़ा समय आपके साथ रहूँ तो चुनाओ के बाद मैं जरूर आऊंगा और थोड़ा और समय आपके साथ यहां मैं रहूँगा आपका बहुत-बहुत धनेवार दिल से धनेवार और आप यह बात समझेए कि यहां पर आपके गोवा के लीडर्स हैं यह आपकी सेना है मगर मैं आपका दिल्ली में रेप्रेजेंटिटिव हूँ और जो भी आप मुझे चाहेंगे मैं करने को तियार हूँ तो आप खुल के जब भी आप कुछ चाहें मुझे मेरे दर्वाजे आपके लिए खुले हैं मुझे आप कहिए कि देखिए गोगती जंता के सामने यह हमारा कष्ट है हम्य हापके मदद चाहिए मैं यहां हाजिर हो जाओंगा बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिन बहुत बहुत धन्यवाद राहूल जी राहूल गांधी की राहूल गांधी की राहूल गांधी की जो बरे करो अने आता बाब अमनाथ पंजिकर स्रेच उपकार आठी थे